फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और आज हम देखेंगे जो CTET ने जो जितने भी पेपर हुए हैं, जो इस बार सीबीटी एग्ज़ाम हुए हैं, उसमें आंसर की आ गई है। तो आप अपनी आंसर की जाके डाउनलोड कर लें। और डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो आंसर की का दे रखा है डाउनलोड दिसंबर CTET answer key, इस पर जाकर अपने आप डाउनलोड कर सकते हैं। एक और बात, जो बच्चों ने अभी 21 तारीख को पेपर दिया है, यानी 21 जनवरी 2022 को जिन्होंने पेपर दिया है, उनकी आंसर की नहीं आई है, उनकी आंसर शॉर्टली आ, आ जाएगी या फिर कुछ दिनों में आ जाएगी। उनके आंसर की में क्या लिखा आ रहा है अभी हम देखेंगे। जिन्होंने भी 21 तारीख का जो पेपर दिया था, उनके जो 21 जनवरी को जो पेपर दिया था, उनके जब भी वो लॉगिन कर रहे हैं उनके आंसर की के तौर पर ये बता रहा है, यानी आपका शॉर्टली आपकी आंसर की आ जाएगी। तो जिन जिन की आंसर की आ गई है वो जाकर अपना Question paper डाउनलोड कर लें और उसके रिस्पॉन्स में जाकर अपनी आंसर की देख लें। और जिसे लगता है कि ये क्वेश्चन आप गलत है तो वो चैलेंज कर सकता है और चैलेंज करने के लिए कर सक भेज सकता है। एक और बात, आंसर की आपके ईमेल पर आएगी सेपरेटली, जो आपने ईमेल दी होगी उसी पे आपको आंसर की मिलेगी और Question paper आपको यहाँ पर डाउनलोड कर कर मिलेगा। डाउनलोड करने के लिए आप जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक आए दो कॉलम दिखाई देंगे आपको, पेपर वन के और पेपर टू के। उसमें पेपर वन का जैसे ही क्लिक करेंगे उसमें आपको प्रिंट, कोने में प्रिंट का ऑप्शन दिखाई देगा, उसमें प्रिंट करके उसे डाउनलोड कर लीजिए अपने मोबाइल में या फिर अपने लैपटॉप में। दूसरे भी, दूसरा भी, दूसरा पेपर का भी इसी तरह करना है और जाकर उसे भी डाउनलोड करके सेव करके रख लें। और सेव करके रखने के बाद आपका जो ईमेल पर आंसर की आ रही है उसे चेक कर लें और चैलेंज करने के लिए आप भेज सकते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.